नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Teacher's Solution पर। तो जैसे कि आप सभी को पता ही है, यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 की हमने सीरीज स्टार्ट की हुई है। तो इस सीरीज में हम आपका प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन 2011 के जो कि UP B.Ed entrance exam में पूछे गए थे वो करा रहे हैं। तो आज हम आपका कराने वाले हैं samanya hindi का, जो कि आपका पार्ट टू रहने वाला है। पार्ट वन हमने कल कंप्लीट कर लिया था, जिसके हमने ट्वेंटी क्वेश्चन किए थे। तो आज हम ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन करेंगे और ये आपका पार्ट टू पूरा का पूरा आज खत्म हो जाएगा। इस 2011 प्रीवियस ईयर की सीरीज़ में हम इसमें क्या क्या करा चुके हैं, हम इसमें आपकी Reasoning कवर करा चुके हैं और आपकी जीएस कवर करा चुके हैं और आज आपका हिंदी भी कंप्लीट हो जाएगा। तो तीन सेक्शन आपके आज कंप्लीट हो जाएंगे, बाकी फिर बचेगा मैथ जो कि हम उसको कल कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए जल्दी से बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आपकी स्क्रीन पर है क्वेश्चन नंबर 76, आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर है और जल्दी से इसका आंसर करिएगा। देखिए क्या है क्वेश्चन, बहु बार ही संयुक्त राकस को वन जाए रसातल में अनुरागियों, जग में जय शब्द समेत ही केशवराज विभीषण के सिर सजयों। तो यह किस छंद से लिया गया है, ये आपको बताना है कि यह किस छंद से लिया गया है। ऑप्शन नंबर ए दोहा छंद, बी शालिनी छंद, या सी मतज्ञन छंद, या डी कुंडली छंद। तो जल्दी से करेगा इसका आंसर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी मतज्ञन छंद, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 देखिएगा आपकी स्क्रीन पर है कि किस छंद में छह चरण होते हैं। आपको बताना है कि ऐसा कौन सा छंद है जिसके अंदर छह चरण पाए जाते हैं। आपका ऑप्शन ए भैरवे छंद, या बी चौपाई छंद, या सी सोरठा छंद, या डी छप्पे छंद। तो आपका राइट आंसर है इसमें डी छप्पे छंद। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा इसमें छप्पे छंद, एक होता है आपका छप्पे छंद और एक होता है आपका कुंडली छंद, कुंडली छंद, ठीक है। ये दो होते हैं, एक छप्पे छंद और एक कुंडली छंद। तो इन दोनों में आपके छह चरण पाए जाते हैं, ठीक है। ये सब आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं next question, question number 78 आपकी स्क्रीन पर है। देखिए क्या है, वीर रस का स्थायी भाव कौन सा है। तो आपको बताना है कि वीर रस का स्थायी भाव कौन सा है, यानी कि very very important question friends, ये काफ़ी रिपीट हो जाता है। आपको सभी रस के स्थायी भाव आपको पता होने चाहिए कि किस रस में कौन सा स्थायी भाव होता है। तो ऐसे इसमें पूछा है कि वीर रस में कौन सा स्थायी भाव होता है, ए क्रोध, बी भय, या सी शोक, या डी उत्साह। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी उत्साह। तो वीर रस में आपका जो स्थायी भाव होता है वो उत्साह का होता है। अब क्रोध किस रस का स्थायी भाव होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। क्रोध होता है आपका रौद्र रस का, क्रोध होता है आपका रौद्र रस का स्थायी भाव, ठीक है। और भय किसका होता है आपका, भय होता है आपका भयानक रस का, भय होता है आपका भयानक रस का स्थायी भाव। और शोक किसका स्थायी भाव होता है, शोक होता है आपका करुण रस का, शोक होता है आपका करुण रस का स्थायी भाव, है ना। ये सब मैंने आपको बताया, ये सब भी डिटेल आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 79 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 79 आप देखिए, जशोदा हरि पालने सुझा झुलावे, हलरावे दुलराई मलहावे, जोई सोई कुछ गावे में कौन सा रस है। तो आपको इसमें बताना है कि कौन सा रस है। तो ए है आपका शांत, बी है आपका करुण रस, या सी वात्सल्य रस, या डी अद्भुत रस। तो आपको इसमें बताना है राइट आंसर क्या है। राइट आंसर है इसका सी वात्सल्य रस। देखिए फ्रेंड्स, वात्सल्य रस में क्या होगा, वात्सल्य रस में वो सब होगा जिसमें माता पिता, जिसमें माता पिता क्या कर रहे हों, जिसमें माता पिता अपने बच्चों के बारे में, जिसमें माता पिता अपने बच्चों के प्रति प्रेम की भावना रखते हो, है ना, जिसमें माता पिता अपने बच्चों के प्रति प्रेम की भावना रखते हो तो है वात्सल्य रस, वो वात्सल्य रस में आएगा। और उसमें क्या यशोदा माता क्या कर रही है, अपने लाल को क्या कर रही है, पालने में झुला रही है, है ना, राइट। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 आपकी स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम है? ये आपको बताना है कि इसमें से कौन सा शब्द है जो कि तत्सम है। तो ए काज, बी हाथ, या सी काम, या डी काल। तो आपको बताना है तत्सम शब्द कौन सा है, जल्दी से आंसर करेगा, जो कि राइट आंसर है आपका डी काल। काल आपका एक तत्सम शब्द है, बाकी जो तीन हैं वो आपके तद्भव हैं। तो आपको ये भी पता होना चाहिए अगर ये तद्भव हैं तो इनके तत्सम क्या होंगे। देखो अगर काज है तो काज एक तद्भव है, तो इसका तत्सम क्या होगा, कार्य। काज का तत्सम होगा वो होगा कार्य, कार्य होगा, राइट। और काम का जो आपका तत्सम होगा वो होगा कर्म, काम का जो तत्सम होगा वो होगा कर्म, और हाथ का जो तत्सम होगा वो आपका होगा हस्त, ठीक है। ये सब आपको पता होना चाहिए। और काल एक अपने आप ही तत्सम वर्ड है। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81 से लेके 85 तक है। तो इसमें क्या बताना है आपको, निम्नलिखित में से सही वर्तनी छांटनी है, राइट। तो आपको क्या करना है, स्पेलिंग मिस्टेक है ना, स्पेलिंग जो राइट है वो आपको बतानी है कि किसकी स्पेलिंग, किस वर्ड की स्पेलिंग आपकी राइट है, ठीक है, ये सब आपको बताना है। तो चलिए जल्दी से बताइएगा कि आशीर्वाद आप कैसे लिखेंगे। देखिए अगर आप आशीर्वाद लिखते हैं तो आप कैसे लिखेंगे आशीर्वाद। आशीर्वाद की जो राइट स्पेलिंग होती है वो होती है ये, फिर से अच्छे से लिख देते हैं आशीर्वाद, ठीक है। आशीर्वाद जो होगा वो राइट बिल्कुल ऐसे होगा, ठीक है। तो कौन सा है राइट आंसर आपका डी, आशीर्वाद हमेशा आप ऐसे लिखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए अब इनमें से बताना है कि कौन सा आपका राइट लिखा हुआ है। देखिए पहला है अवतार, तो अवतार को आप कैसे लिखोगे, अवतार को बिल्कुल ऐसे ही लिखोगे तो ये एकदम राइट है, तो इसका राइट आंसर हो गया ए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83। 83 में देखिए जीजी विशा, जीजी विशा को कैसे लिखेंगे, जीजी विशा को हम देखो हमेशा ऐसे लिखेंगे जी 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 विशा, ठीक है। एक चीज़ याद रखनी है इसमें जी जी विशा में कभी भी एक जैसी मात्राएं एक साथ नहीं आएंगी, है ना। जैसे यहाँ पे छोटी मात्रा है तो यहाँ पे बड़ी है, राइट, तो ये सही होगा। कभी भी ऐसे नहीं होगा कि यहाँ पे भी छोटी आ गई, यहाँ पे भी छोटी आ गई, वो सही नहीं होगा, ठीक है। या तो छोटी हो बड़ी हो, या बड़ी हो या छोटी हो, ठीक है ना। देखो इसमें देखो ये पहले छोटी मात्रा आई फिर बड़ी आई, है ना, ये सही है। ये देखो यहाँ पे देखो जी जी, ये तो वशा, वशा तो ये यहाँ पे गलत हो गया, और यहाँ पे देखो जी जी विशा में देखो यहाँ पे ये भी छोटी है ये भी छोटी है, तो ये गलत हो गया, राइट। और यहाँ जय जी वशा, ये तो गलत ही है, तो जी जी विशा ए, ए आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84 देखिए ऐश्वर्य, ऐश्वर्य बताइए आप कैसे लिखेंगे। ऐश्वर्य की जो राइट स्पेलिंग है वो होगी ये, ऐश्वर्य की जो राइट स्पेलिंग है वो होगी ये, जो कि आपका डी आपका राइट ऑप्शन होने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 85 की बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय बताइए आप कैसे लिखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय देखो अंतर्राष्ट्रीय की जो राइट स्पेलिंग है वो होगी ऐसे, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय। जो अंतर, अंतर ये जो र है ना, ये यहाँ पे बोलेगा अंतर, है ना, अंतर एकदम छोटा सा एकदम अंतर और फिर राष्ट्रीय, तो अंतरराष्ट्रीय आपका ए ऑप्शन आपका राइट आंसर होने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86 की बात करते हैं। 86 से लेके 90 तक के आपके ये क्वेश्चन हैं। इसमें आपको बताना है कि विलोम शब्द, विलोम बताना है आपको वर्ड का, ठीक है। अनादर का विलोम बताइए। अनादर का विलोम बिल्कुल काफ़ी मतलब ईजी क्वेश्चन है, आप आराम से लेंगे। अनादर का जो विलोम है वो आपका आदर, ठीक है, आदर इसका विलोम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका विलोम बताना है। ज्ञानी का विलोम बताइएगा। ज्ञानी 87 क्वेश्चन, ज्ञानी का विलोम, ज्ञानी का जो विलोम होगा वो होगा ए अज्ञानी, ठीक है, जो आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88, प्रारंभ, प्रारंभ का विलोम बताइए फ्रेंड्स, प्रारंभ का विलोम बताइए। प्रारंभ का विलोम होगा समाप्त, प्रारंभ का विलोम होगा समाप्त, जो कि आपका बी ऑप्शन आपका रहने वाला है। अति का क्या होगा? अगर मैं अति का पूछूं तो अति का होगा अथ, ठीक है, अति का होगा अथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 89, 89 यानी कि सदय, सदय का आपको विलोम बताना है। सदय का विलोम बताइए। सदय का विलोम होगा निर्दयी, सदय का विलोम होगा निर्दयी, निर्दय का विलोम होगा। निष्ठुर, निष्ठुर का क्या होगा? निष्ठुर का, निष्ठुर का होगा करुण, ठीक है, निष्ठुर का होगा करुण, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 की बात करें। रिजु, रिजु का विलोम बताइए। रिजु, रिजु का क्या होता है? रिजु कोण देखा है? रिजु कोण, रिजु कोण कैसा होता है? स्ट्रेट लाइन होती है, बिल्कुल है ना, स्ट्रेट लाइन होती है। रिजु कोण यानी कि स्ट्रेट होगा, तो इसका विलोम क्या होगा? विलोम होगा इसका वक्र यानी कि घुमा हुआ, ठीक है, वक्र यानी कि घुमा हुआ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81 की बात करते हैं और 91 की बात करते हैं। निम्न में से कौन सा विलोम शब्द सुमेलित नहीं है? तो आपको बताना है कि कौन सा विलोम शब्द गलत है, है ना, आपको गलत बताना है कि गलत विलोम शब्द है कौन सा है इनमें जो गलत विलोम है। देखो, कनिष्ठ का ज्येष्ठ बिल्कुल सही बात है, ध्वंस का निर्माण बिल्कुल सही बात है, ध्वंस मतलब बर्बाद कर दिया एकदम, है ना, जैसे बम फोड़ के एकदम ध्वंस कर दिया, तो उसका निर्माण ये बिल्कुल विलोम है। उग्र का सौम्य बिल्कुल सही है, लेकिन पौराणिक का प्राचीन ये विलोम शब्द नहीं है, इसका आंसर ए होगा, ये आपका विलोम शब्द नहीं है, पौराणिक और प्राचीन। तो पौराणिक का क्या हो जाएगा? पौराणिक का विलोम क्या होगा? अपौराणिक। पौराणिक का विलोम होगा अपौराणिक, ठीक है, पौराणिक का विलोम अपौराणिक होगा। और प्राचीन, प्राचीन का क्या होगा? अवार्चीन, ठीक है, प्राचीन का अवार्चीन या नवीन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92, 92 देखिए आपकी स्क्रीन पर है, 92 नंबर का क्वेश्चन देखिए। तामसिक का विलोम क्या होगा? तामसिक का विलोम आपको बताना है। तामसिक का विलोम ए सात्विक, बी अभ्यय, सी दृढ़ या डी सामिष। तो आपको बताना है इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा तामसिक का ए सात्विक, सात्विक इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अब एब, एब है, एब है का क्या होगा? भयभीत, एब है का होगा भयभीत, जो कि आपको पता होना चाहिए। दृढ़ का क्या होगा? अदृढ़, दृढ़ का क्या होगा? अदृढ़, ठीक है। और सामिष का क्या होगा? निरामिष, सामिष का क्या होगा? निरामिष, ठीक है, शामिष का होगा आपका निरामिष। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93 की बात करते हैं। निम्न में से अमृत का विलोम क्या होगा? अमृत का विलोम बताना है आपको, अमर, बी अमृत या सी विश्व या डी विश्व। विष इसका राइट आंसर होगा डी विष। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, अमृत का विलोम आपको बताना था जो कि है विष, किसका राइट आंसर है डी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94 की हम बात करते हैं। प्रश्न में प्रयुक्त रस के लिए सही विकल्प चुनिए, है ना। इस रस का मतलब ये आपको रस दिया हुआ है एक, तो इसको बताना है कि ये कौन सा रस है। इसमें लिखा है हे खगमृग हे मधुकर श्रेणी तुम देखी सीता मृगनैनी। मतलब इसमें क्या कर रहे हैं, जो भगवान राम हैं उनकी जो सीता माता है वो खो गई है और वो क्या है, बहुत ज़्यादा वियोग में है, बहुत ज़्यादा मतलब दुखी हैं, है ना। तो राइट आंसर होगा इसका वियोग श्रृंगार। तो इसमें जो होगा वियोग श्रृंगार आपका राइट आंसर होने वाला है, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा दुखी हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, ठीक है, वियोग में हैं तो बहुत ज़्यादा दुखी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 95। निशिदिन बरस नैनन हमारे, इस पंक्ति में किस रस का वर्णन है? देखिए इस पंक्ति में किस रस का वर्णन है ये सब आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, आपके ऑप्शन देखिए पहले, ए वीर रस या बी भयानक रस या सी वात्सल्य या डी श्रृंगार। देखिए जिसका राइट आंसर है डी श्रृंगार रस, इसका राइट आंसर है। निशिदिन निशिदिन बरसत नैन हमारे, इसका क्या मतलब है? मतलब कोई गर्लफ्रेंड है वो अपने बॉयफ्रेंड के मतलब याद कर करके रो रही है बहुत ज़्यादा, मतलब उसके नैन बहुत ज़्यादा बरस रहे हैं, तो इसका राइट आंसर होगा श्रृंगार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96 से 100। आप देखिए नीचे चार चार शब्द के समूह दिए गए हैं, प्रत्येक के तीन पर्याय हैं और एक भिन्न है, तो भिन्न आपको बताना है, भिन्न आपको इसमें बताना है। क्वेश्चन नंबर 96, 96 में अलग बताना है, बाकी सब आपके इसके पर्याय हैं, यानी कि आंधी के, आंधी का बाकी इन चारों में से पर्याय है, तो कौन सा है एक जो अलग है, अलग आपको बताना है, ठीक है, अलग आपको बताना है। देखिए अब क्या है आंधी, आंधी का आप बताइए, आंधी का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, ठीक है। देखो अंधड़ आंधी का पर्यायवाची है बिल्कुल, बवंडर भी आंधी का पर्यायवाची है और तूफान भी आंधी का पर्यायवाची है, लेकिन भयंकर, भयंकर आंधी का पर्यायवाची नहीं है, तो भयंकर एक हमारा सही आंसर होगा। भयंकर किसका होगा फिर, भयानक का, ठीक है, भयंकर होगा भयानक का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 97 की बात करते हैं। अब बताना है कि बाकी सब पर्यायवाची हैं, एक अलग बताना है जो इसका पर्यायवाची नहीं है। तरु, तरु क्या होता है? तरु पहले तो आपको पता होना चाहिए, तरु क्या होता है, पेड़। तरु क्या होता है, पेड़। तो पेड़ के पर्यायवाची बताना है। विटप बिल्कुल सही बात है, तो पेड़ का पर्यायवाची है, यानी कि तरु भी पेड़ का पर्यायवाची है, पादप भी पेड़ का पर्यायवाची है, है ना, और द्रुम भी पेड़ का पर्यायवाची है। लेकिन तड़ाग, तड़ाग क्या है, राइट आंसर है जो कि पेड़ का पर्यायवाची नहीं है। तो तड़ाग किसका पर्यायवाची है आपका तालाब का, तड़ाग होगा आपका तालाब का पर्यायवाची, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98 की बात करते हैं। धना धनाधीप, धनाधीप में बताना है कि कौन सा पर्यायवाची नहीं है, बाकी सब है। धनाधीप मतलब वह व्यक्ति जिसके पास बहुत ज़्यादा क्या हो, धन हो, जिसके पास बहुत ज़्यादा धन हो, बहुत ज़्यादा पैसा हो, पैसा हो यानी कुबेर क्या है, पैसे के देवता हैं, बिल्कुल सही बात है। धनद, धनद जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, और धनेश्वर भी बहुत ज़्यादा पैसे वाला। लेकिन ये है एक असमय, असमय इसका पर्यायवाची नहीं है, तो हमारा राइट आंसर होगा ए असमय। असमय का मतलब क्या होता है, असमय का मतलब होता है बुरे दिन, असमय का मतलब होता है बुरे दिन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 99 की हम बात करते हैं। उच्च, उच्च में बाकी सब पर्यायवाची हैं, एक डिफरेंट आपको बताना है कि कौन सा इसका पर्यायवाची नहीं होगा। देखो अतुंग इसका पर्यायवाची होगा, शीर्ष भी उच्च का, उच्च का पर्यायवाची होगा, ऊंचा भी उच्च का पर्यायवाची होगा, लेकिन विशाल, विशाल का मतलब होता है बड़ा, ठीक है। और ये क्या है, ऊंचा, ऊंचा है ये, उच्च है ये। तो ऊंचा होना और बड़ा होने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक है। ये मत सोचना कि अगर बड़ा है तो ऊंचा भी होगा, ऐसा नहीं है। कुछ चीज़ बड़ी हो सकती है लेकिन वो ऊंची नहीं हो सकती है ना, ऐसा है ना। तो ऊंचे का बाकी ये सब पर्यायवाची हैं, लेकिन विशाल जो है वो बड़े का पर्यायवाची है ना, बड़ा कोई चीज़ बड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है, जिसका आपको पर्यायवाची बाकी सब पर्यायवाची है जलधि के, बाकी एक अलग है, वो आपको बताना है कि जलधि का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, ठीक है, अलग आपको बताना है। तो आप देखिए ए निर्घी और बी पयोधि या सी दधि या डी उपधि। तो बाकी सब जलधि के पर्यायवाची हैं, निर्धि, पयोधि और उदय, यानी कि दधि। दधि जो है किसका पर्यायवाची है, दधि जो है वो है आपका दही का पर्यायवाची है, ठीक है, दही का पर्यायवाची है आपका दधि, जो कि आपका राइट आंसर होगा सी, यानी कि दधि आपका राइट आंसर होगा। तो ये थे आपके 50 क्वेश्चन आपके हिंदी के, जो कि हमने किए हैं 2011 के, जो कि आपके B.Ed entrance exam में पूछे गए थे। तो अगर आप भी B.Ed entrance exam की तैयारी कर रहे हैं और आप, आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपके पास इन्फॉर्मेटिव वीडियो पहुंचती रहे। हमारा जो चैनल है वो आपके लिए काफ़ी काम आने वाला है। हमारा चैनल आपके लिए B.Ed entrance exam से लेके आपका UPTET CTET तक का आपकी काफ़ी हेल्प करेगा। क्यों? रीज़न ये है क्योंकि हमारे चैनल पे बीएड, बीएड फर्स्ट ईयर के असाइनमेंट भी आपको मिलेंगे जो कि हमारे चैनल पे अभी फ़िलहाल हैं, और बीएड सेकंड ईयर के असाइनमेंट फाइल भी आपको हमारे चैनल पे मिलेगी, और एंट्रेंस एग्जाम की तो हम तैयारी करा ही रहे हैं, और बाकी UPTET और CTET की भी हम तैयारी आपकी कराने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा। और इस सीरीज़ में हम B.Ed entrance exam की सीरीज़ में हम आपके 2011 से लेकर 2021 तक के सभी PREVIOUS YEAR QUESTION आपके कराने वाले हैं, जो कि आपके काफ़ी हेल्प करेंगे आपके एग्जाम 2022 में। और पूरी डिटेल के साथ हम आपके ये सभी क्वेश्चन आपको करा रहे हैं, तो जिससे आपको काफ़ी हेल्प होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई नए सेशन के साथ, नए सब्जेक्ट के साथ, जो कि आपका मैथ्स के क्वेश्चन हम लेकर आएंगे। तो चलिए तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, अपना खुश रहिएगा और पढ़ते रहिएगा। थैंक यू, बाय बाय, नमस्कार, टाटा।